क्योंकि एक बेपी हूँ तो मुझे जो आज ये मंच मिला है इस मन्ज से मैं जो कुछ भी बोलूँगे इतने हजारों दिलों से ये बात, हजारों दिलों तक ये बात पहुंचने वारी है, इसलिए मैं अपने दिलों के कुछ फिलिंग्स को आप लोगोस के साथ शेयर करना चाहती हूँ, कि बेटी बनकर आई हो माबाप के जीवन में, ब देकर जनम पाल पोस्ट कर जिसने हमें बढ़ा किया, और समय आया तो उनी हाथों ने हमें बुदा किया, बेटियां इसे समझ कर परिभाशा अपनी जीवन की बना देती है, अभी लाशा एक अक्योग बंधन की, तोटकर विखर जाती है हमारी जिन्दगी बही, मगर स्फि आप कल्योग में सभी को लक्ष्मी से बहुत प्यार है, मगर जो तीजोरी में बंधन लक्ष्मी है उससे, किसी के पेट में लक्ष्मी पलती नहीं अच्छी लगती, और आज उसे बात को घ्राम में रखते हुए, कि आप की सोच भी बहुत ही ब्रॉड हो, आप लोगों की जिन्दगी भी बहुत ही सुधरे, और आपके घर की तीजोरी, आपके घर की अलमारी योही भरती रहे, संस्कारों से, पैसों से, लक्ष्मी आपके घर में चमचम करके नाचे, और आपकी तीजोरी में चमचम करते हुए चली जाये, हैं? तो उस से जादा हमारे भाग्य क्या होगा? कहते हैं कि लड़का भाग्या से मिलता है, मगर लड़की तो सौ भाग्या से मिलती है, तो लक्ष्मी जो नारी के रूप में हम लोग लक्ष्मी जी की कूज़र करते हैं, उसे तरीके से मैंने जो कहा कि सभी को लक्ष्मी से खाइं होंगे कि हम यहां यहां पर आप सभी का साथ देंगे, आप लोगों को युगदान दें, आपका साथ और सैकार मिलेगा, तो हम मेवार की शक्तर बदल देंगे, बहुत ही अच्छी रहा पर चलेंगे, इतना सुब्राने बाते कीन हैं, तो आपको भी अपना सास रखार जरूर देना है और अल्मारे के बटन को जरूर दपाना है और इश्वर से वापस एक और प्राथना कि आपकी अल्मारी और घर लक्ष्मी से भई रहे बस यही माताजी से प्राथना इश्वर से प्राथना तो चलिए यही कहते होए मैं आप सभी से विदाई ये ना चाहती हूँ किसने कहा जुदाई होगी ये बात किसी गैर ने उड़ाई होगी किसने कहा जुदाई होगी ये बात किसी गैर ने उड़ाई होगी हम तो शान से रहेंगे आपके दिलों में इतनी देर में कुछता जगा बनाए होगी जय मेवार साथ दाली को बनाए समीर भाई